नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Sports Yaari और मेरा नाम है धीरज। इंडिया से हारने के बाद पाकिस्तान के लिए तकरीबन ऐसा हो चुका था कि सेमीफाइनल बड़ा मुश्किल हो गया था। उसके बाद Zimbabwe से हारने के बाद तो ऐसा हो गया था कि भैया अब तो इनका कुछ बचा ही नहीं है। बट अब जैसे ही पाकिस्तान ने साउथ अफ्रीका को 33 रनों से हरा दिया ना, उसके बाद एक बार फिर कह सकते हैं पाकिस्तान जिंदा हो गया है। किस चीज़ के लिए? सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए। लेकिन इसके लिए अब उनको डिपेंडेंट रहना पड़ेगा दूसरों पर भी कि उनकी हार आए, इधर हमारी जीत आए। बहुत सारी चीज़ें हैं और ख़ास तौर पे वेदर पर भी हो सकता है वो डिपेंडेंट हो। तो एक एक करके मैं आपको सारी चीज़ बताऊंगा कि पाकिस्तान अगर क्वालिफाई करेगा तो किस तरह कर सकता है, क्या चीज़ें होंगी जो उनके हक में जाएंगी और उसके लिए वेदर का भी रोल, क्योंकि आप सभी को पता है आप ये पूरा वर्ल्ड कप एंजॉय कर रहे हो और वेदर ने आपका वर्ल्ड कप थोड़ा स्पॉइल भी किया है। तो अब देखते हैं कि वेदर क्या भाग्य साथ देगा या नहीं देगा। तो चलिए काम करते हैं, स्टार्ट करते हैं। अब पाकिस्तान को खुद का मैच तो खेलना है, पर पाकिस्तान को दूसरों के मैचेस पर भी नजर रखनी है। तो पहले आपके सामने रखते हैं 6 नवंबर को, ये दिन पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा होने वाला है और जो पाकिस्तान के भाई हमें सुन रहे हैं वो भी कान खोलकर सुन ले, क्योंकि उनके लिए भी ये बहुत महत्व रखता है। तो साउथ अफ्रीका का मुकाबला है नीदरलैंड से और भारतीय समय अनुसार ये मुकाबला खेला जाएगा सुबह 5:30 बजे। और ये जो मुकाबला आप देख रहे हैं और दूसरा मुकाबला जो पाकिस्तान वर्सेस बांग्लादेश है 9:30 बजे खेलेगा। ये दोनों एक ही ग्राउंड पे खेले जाएंगे, मतलब एक ही वेन्यू है, एडिलेड। अब एडिलेड में क्योंकि वेदर को लेके बहुत सारी चीजें चल रही हैं तो भैया पाकिस्तान के लिए चीजें थोड़ा यहां मुश्किल हो गई हैं वेदर के हिसाब से। वेदर के हिसाब से चूंकि पर यह भी है कि यार वेदर अभी दिखाता है कि बारिश नहीं है, लेकिन आगे चल के होने को कुछ भी हो सकता है। तो चलिए अब देखते हैं कि यहां पर पाकिस्तान की सबसे पहले नजरें होंगी कि साउथ अफ्रीका जो है वो नीदरलैंड से हार जाए। मतलब आप समझ रहे हैं ना, जिस तरह वो खुद Zimbabwe से हार गए थे, ऐसा वो सोचेंगे कुछ कि यार ऐसा कुछ हो जाए साउथ अफ्रीका के साथ। और फिर उसके बाद पाकिस्तान ये सोचेगा सेकंड मुकाबले में पाकिस्तान की किस्मत अपने हाथों होगी और वहां पे ये चाह रहे होंगे कि बांग्लादेश को वो हरा दे, क्योंकि फिलहाल जब जब से उन्होंने साउथ अफ्रीका को हराया है उनका जो नेट रन रेट है वो पॉजिटिव में आ गया, तो उनके लिए ये एक अच्छी चीज़ है। वैसे चांसेस तो बांग्लादेश के लिए भी है, पर बांग्लादेश का जो नेट रन रेट है वो माइनस में है, जो थोड़ा उनको इस रेस में पीछे छोड़ता है। तो यहां पे पाकिस्तान ये चाहेगा कि बांग्लादेश को हराए और फिर उसके बाद जो तीसरा मुकाबला है जिस पर भी वो काफी डिपेंडेंट रहेगा और नजर बना के रखेगा कि अगर साउथ अफ्रीका जीत गया नीदरलैंड से तो उनको अपना मुकाबला तो जीतना है, साथ साथ फिर उसको इंडिया Zimbabwe वाले मैच में भी नजर रखनी पड़ेगी जो खेला जाएगा मेलबर्न में। और मेलबर्न आप सभी को पता है पाकिस्तान बुरी तरह मेलबर्न में भारत के हाथों हारा था और वहीं से उनकी थोड़ा कह सकते हैं ना वर्ल्ड कप की शुरुआत अच्छी नहीं हुई थी। तो ये वो मुकाबला है इंडिया वर्सेस Zimbabwe का। लेकिन यहाँ पर जो धीरे धीरे है ना जो रेन के चांसेस वो बढ़ते जा रहे हैं। अभी एक दिन पहले देखा गया तो 10 परसेंट था, फिर आज जब देखा जा रहा है तो 20 परसेंट है। तो हो सकता है वेदर यहाँ पे एक बहुत बड़ी भूमिका निभा दे। अब मैं आप सोच रहा हूँ कि कैसे भूमिका निभा दे या कैसे निभा दे, इसलिए मैं आपको ले चलता हूँ पॉइंट्स टेबल पर, क्योंकि वो बहुत सारी चीजें क्लियर करेगा। तो देखिए, इंडिया साउथ अफ्रीका की हार के बाद पॉइंट्स टेबल पर टॉप पे बैठा है, छह पॉइंट्स है। और छह पॉइंट्स इसलिए है क्योंकि उसका मैच बारिश से कोई बाधित नहीं हुआ है। साउथ अफ्रीका का जो एक पॉइंट आप कम देख रहे हो, क्योंकि उनका जो Zimbabwe के साथ मुकाबला था उसमें पॉइंट शेयर हुए थे, जिसकी वजह से वो छह पर नहीं बैठे, वो पांच पर बैठे। पाकिस्तान आप देखेंगे कि चार पॉइंट्स के साथ बैठा है। अगर इंडिया अपना मुकाबला अगला जीतता है Zimbabwe से तो सीधी सी बात है वो क्वालिफाई है। पर पाकिस्तान चाहेगा नहीं ऐसा ना हो, क्योंकि पाकिस्तान सबसे पहले तो ये चाहेगा कि साउथ अफ्रीका अपना मुकाबला अगर नीदरलैंड से हार गया तो उनके पास सीधी सिंपल चीज है कि पाकिस्तान बांग्लादेश को हराए और सेकंड पे वो खत्म कर सकता है, क्योंकि और हो सकता है टॉप पे भी कर सकता है अगर इंडिया Zimbabwe से हार जाए। तो भाई अभी भी पूरा पॉइंट्स टेबल सारी चीजें खुली है, अभी भी कुछ भी हो सकता है। वन टू थ्री जो आप देख रहे हैं, इंडिया साउथ अफ्रीका पाकिस्तान, कुछ भी हो सकता है। लेकिन बहुत बड़ा अपसेट, पाकिस्तान को अपसेट का इंतजार करना पड़ेगा साउथ अफ्रीका के हारने के लिए और Zimbabwe का इंडिया से आने के लिए, जो थोड़ा मुश्किल है। तो ये जो चांसेस है पाकिस्तान की पहुंचने की, मैंने आपको समझाई है कि पाकिस्तान को पहुंचने के लिए, एक बार फिर समझा देता हूं, पाकिस्तान को पहुंचने के लिए इंतजार ये करना होगा कि साउथ अफ्रीका अपना पहला मुकाबला नीदरलैंड से हार जाए, उसके बाद पाकिस्तान अपना मुकाबला बांग्लादेश से जीत जाए, ये एक इजी चांसेस होगा। और अगर साउथ अफ्रीका अपना मुकाबला जीत जाता है नीदरलैंड से, तो फिर उनको पाकिस्तान को अपना मुकाबला भी जीतना है, साथ ही साथ ये इंतजार करना है कि इंडिया Zimbabwe से हार जाए। तो भैया पाकिस्तान की जो किस्मत है ना, मतलब बड़ी मुश्किल में आ चुकी है। और अब ये देखना होगा कि ये वर्ल्ड कप जो है किस करवट अपना रंग बदलता है। तो ऐसी ही सारी अपडेट्स के लिए आपने अगर अब तक Sports Yaari को Subscribe नहीं किया तो कर ले, और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दे। जय हिंद, जय भारत।